बच्चों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Saurabh talks में स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को class 9th model set paper 1 English का सॉल्यूशन बताऊंगा विद डिस्कशन। तो आप सभी बच्चे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी इंग्लिश मॉडल सेट पेपर 2 आए तो सबसे पहले आपको उसका सॉल्यूशन मिल सके। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, कुछ बेसिक जानकारी बता देता हूँ आपको। एग्जाम से 1.5 घंटे समय मिलने वाला है। टोटल आपको 40 मार्क्स मिलने वाले हैं। टोटल 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हर क्वेश्चन आपका 1 मार्क्स का होने वाला है। एक क्वेश्चन आपको 4 ऑप्शन दिए जाएंगे जैसे एमसीक्यू में रहता है। और सबसे बड़ी बात है कि आपको सारे के सारे क्वेश्चन टिक करने हैं, इसलिए यहाँ लिखा हुआ देखिए ऑल क्वेश्चन are compulsory, सारे के सारे क्वेश्चन को टिक करना वो अनिवार्य है। दूसरा सबसे अच्छी बात है कि आपका कोई मार्क्स नहीं करने, कोई क्वेश्चन गलत हो जाता है तो कोई आपका मार्क्स नहीं कटे, यानी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं, आप 40 में 40 टिक कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारा जो पहला सेक्शन है वो है रीडिंग से। आपने देखिए यहाँ पर टोटल मार्क्स 10 आने वाले हैं। ठीक है, यहाँ से 10 क्वेश्चन पूछे हैं, 10 मार्क्स मिलने वाले हैं। इसमें आपको दिया हुआ देखिए, आपको पैसेज दिया हुआ, इसको क्या करना है, पढ़ के जितने सारे जो एमसीक्यू सवाल पूछे गए उसका जवाब में से लिखा हुआ read the passage carefully and select the best possible option. Okay, in 1992 a brave 12-year-old girl from Vancouver stood up in front of the Union delegates at the Earth Summit in Rio de Janeiro and read a heartfelt speech about the needs of humanity and the environment and what needs to be done to make things better। देखिए 1992 में क्या हुआ था, रियो जो आपका अर्थ समिट हुआ था यानी पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, कहाँ पर, रियो डी जेनेरियो में हुआ था। ठीक है, वहाँ पर क्या हुआ था, एक 12 साल की बच्ची जी कहाँ पर, वैंकूवर में क्या हुई थी, खड़ी हुई थी यूएन डेलीगेट सामने और अपना जो स्पीच है वो सामने क्या की थी, प्रस्तुत की थी, किसके बारे में, अर्थ समिट के बारे में, इन्वायरमेंट के बारे में और क्या चीज़ हम बेटर कर सकते हैं उसके बारे में बताया था। तो उसी के बारे में देखिए यहाँ पर कोई स्पीच दिया हुआ है, ये पैसेज दिया हुआ, इससे संबंधित क्या करना है आपको जवाब देना है। ठीक है, उस बच्ची का नाम क्या था, सुजुका, क्या नाम था उसका, सुजुकी नाम था। ठीक है, लिखा हुआ देखिए Suzuki was just 9 years old when she started an environmental children's organisation. देखिए जो सुजुकी वो जो लड़की थी वो क्या की थी, वो 9 ईयर ओल्ड जब उसकी उम्र 9 साल थी उससे तभी से क्या किया था, एक एनवायरमेंटल चिल्ड्रंस ऑर्गेनाइजेशन क्या स्टार्ट किया था अपने छोटे छोटे दोस्तों के साथ, बच्चों के साथ क्या स्टार्ट किया था, ताकि क्या कर सके वो यूएन जो अर्थ समिट है उसमें क्या कर सके, पैसा क्या कर सके, सबमिट कर सके। ठीक है, तो उसी के बारे में ये पूरी जानकारी दी हुई है। अब आपको देखिए क्या पूछा हुआ है कि who delivered the heartfelt speech at the World Earth Summit in 1992। जो 1992 में अर्थ समिट हुआ था, पृथ्वी यानी वर्ल्ड समिट मतलब पृथ्वी का था, विश्व पृथ्वी सम्मेलन, वहाँ पर कहाँ पर कुछ लड़की ने क्या डिलीवर किया था, कहाँ पर किया था बताना, वैंकूवर में, रियो डी जेनेरियो में, सुजुकी या फिर ब्रेव ओल्ड गर्ल। तो किसने किया था, इसने किया था, सुजुकी ने किया था। तो क्या हम लोग टिक कर लेंगे, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा बच्चों। अगला सवाल बच्चों हमारा कि where was the World Earth Summit held in, देखिए जो वर्ल्ड अर्थ समिट हुआ था कहाँ पर, 19 वो कहाँ पर हुआ था, यूनाइटेड नेशन में, वैंकूवर में, यूएन अर्थ समिट में या फिर रियो डी जेनेरियो में। तो कहाँ हुआ था, ये हुआ था आपका रियो डी जेनेरियो में। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, 2 का डी सही होगा। अगला सवाल बच्चों हमारा, what was the theme of speech given by Suzuki. देखिए तो जो सुजुकी स्पीच दी गई थी वो किस पे था ये बताना है आपको। तो देखिए जब सबसे ज़्यादा जिस वर्ड पे जोर पड़ता है आप उसको याद रखिए, उसको आप क्या बनाइए, थीम बनाइए कि diminish of humanity and the environment, earth summit, environmental children's organ या फिर यूएन डेलीगेट, ठीक है। तो देखिए आपको यहीं लिखा हुआ है कि उसने स्पीच किस पे दी थी, about the diminish of humanity and the environment, ठीक है। तो या क्या हो जाएगा सही जवाब, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा सही जवाब। अगला सवाल बच्चों हमारा, what made Suzuki world wide famous. Suzuki को किसने वर्ल्ड वाइड फेमस कर दिया था, तो क्यों फेमस हुई थी, क्योंकि उसका जो स्पीच था वो क्या था, 6 मिनट का जो स्पीच था वो वर्ल्ड के बारे में, जो आपके इन्वायरमेंट के बारे में बहुत ही अच्छा था, वो बहुत ही क्या इंस्पायरिंग करना था लोगों को, इसलिए वो फेमस हो चुकी थी। यानी क्या होगा, 4 का हम लोग बी टिक कर देंगे सही जवाब, ठीक है। अगला सवाल है बच्चों हमारा कि what does the word delegates. देखिए डेलीगेट्स मतलब क्या होता है, प्रतिनिधि, हिंदी में सब कहते हैं प्रतिनिधि, और इंग्लिश में देखिए इसका पैसेज के अकॉर्डिंग एक मीनिंग होता है, उसे कहते हैं रिप्रेजेंटेटिव। यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है बच्चों। अगला सवाल हमारा बच्चों, एक फिर पैसेज दिया आपको और कुछ क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए कि student in the 6th grade of a certain school in Navi Mumbai love their history lesson thanks to a noble teacher है, ठीक है। देखिए जो 6th grade के आपके स्कूल है, कौन से स्कूल, नवी मुंबई में एक स्कूल है, ठीक है। कुछ बच्चे हैं जो हिस्ट्री से क्या करते हैं, हिस्ट्री प्यार करने, हिस्ट्री पढ़ने उन्हें अच्छा लगता है क्योंकि एक नोबल टीचर एड के कारण, ठीक है। तो उसी के बारे में आपको एक पूरा पैसेज दिया हुआ है, उसको आपको पढ़ना है और क्या करना है, आपको सॉल्व करना है। जिसमें हमारा पहला सवाल पूछा गया कि what makes the students of Navi Mumbai love their history lesson. क्या वजह थी जो है स्टूडेंट के, जो नवी मुंबई के जो स्टूडेंट थे, ठीक है, वो हिस्ट्री लेसन पर Navi teaching aid, noble teaching aid था, स्टडी मटेरियल था, टेक्स्ट बुक था या फिर कॉमिक्स थे। तो क्या होगा बच्चों सही जवाब इसका हो जाएगा नोबल टीचिंग एड होगा, क्योंकि हमने देखा यहाँ पर लिखा हुआ देखिए आपने पढ़ा होगा कि lesson thanks to a noble teaching aid के कारण क्या उनका मन लगने लगा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है what is not a reason for history being. देखिए इनमें से क्या एक रीजन नहीं जो हिस्ट्री इंटरेस्टिंग नहीं हो सकता उसके लिए कि they enact characters of emperor and tyrants, they never use their text book for teaching, या फिर students are encourage to tap other source, या फिर student have animated discussion on the subject. तो क्या होगा बच्चों सही जवाब इसका हो जाएगा they have never use their text book for teaching, ये इसका सही उत्तर यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बी इसका सही जवाब है। अगला सवाल बच्चों हमारा why does historian feel that using comics in school is a great idea. Historian क्यों फील करते हैं कि स्कूल में जो कॉमिक्स यूज करना एक बहुत ही अच्छा आइडिया है, क्यों? क्योंकि because it help students understand what character in the story are actually thinking, it helps student learn the subject in a better way, या फिर it help student to enact the roles of emperor tyrants, या फिर it help student to study the comic strips in a better way. तो क्या होगा सही जवाब बच्चों, इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन में, क्योंकि देखिए कोई चीज़ को अगर हम कॉमिक के रूप में पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि जो स्टोरी पढ़ रहे हैं वो हमारे सोच में आता है, सोच में आने से क्या होता है हमको भी चीज़ को फील कर पाते हैं और उससे अच्छे तरीके से हम समझ पाते हैं, इसलिए 8 का ऑप्शन क्या हम लोग टिक करेंगे, ए इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल है बच्चों हमारा कि choose the most suitable title. देखिए जब भी हमें टाइटल यानी टाइटल जिसे हम हिंदी में शीर्षक कहते हैं, अगर शीर्षक चुनना हो तो याद रखिएगा जिस वर्ड पे सबसे ज़्यादा जोर पड़े, जो वर्ड पैसे में सबसे ज़्यादा बात देखिए वही होता है आपका क्या होता है टाइटल होता है। देखिए यहाँ लिखा हुआ हिस्ट्री the best subject, या फिर history becomes fun at the school, या फिर a great idea of historian, या फिर लर्निंग हिस्ट्री is easy. तो आप खुद बताइए क्या इसका सही जवाब हो जाएगा। तो देखिए इस पैसे के अकॉर्डिंग की स्टोरी क्या है, जो हिस्ट्री है वो क्या लोग बच्चों को अच्छे समझ में आती है, बिकम्स क्या तो मज़ेदार हो जाता है, तो बिकम्स क्या हो जाएगा, history becomes fun at the school, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बच्चों हमारा कि what is the antonym of tyrant in the given passage. तो देखिए टायरेंट, टायरेंट मतलब क्या होता है बच्चों, तानाशाह। पहला ऑप्शन आपका क्रूएल मतलब ईर्ष्यालु या जिसे आप क्रूर भी कहते हैं। दूसरा ऑप्शन हमारा एंजल फरिश्ता, डिक्टेटर या फिर मॉडरेटर। तो आप सभी छात्र छात्राएं जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं आप कमेंट सेक्शन में बताइए इसका सही जवाब है क्या होगा। अगर आपसे नहीं बनेगा तो मैं कमेंट सेक्शन में जवाब लिख दूंगा, आप सभी छात्र उसे देख लीजिएगा, ठीक है। तो आप सभी छात्र छात्रा इस क्वेश्चन जवाब देने का खुद से ट्राई जरूर करिएगा, ठीक है। मैंने आपको हिंदी मीनिंग बता दिया, आशा करता हूँ कि आप इसका मतलब निकाल सकते हैं कि अपोजिट याद रखिए, जब भी एंटोनियम पूछा है उल्टा, तानाशाह का उल्टा क्या होगा सोचिएगा, कोई जवाब मिल जाएगा आपको, ठीक है। अगला सवाल बच्चों हमारा सेक्शन बी से है, राइटिंग से है, जिसमें आपको टोटल 8 क्वेश्चन पूछे गए हैं, टोटल 8 मार्क्स मिलने वाले, ठीक है। जिसमें आपको दिया हुआ देखिए कंपोजिशन दिया हुआ, एक पैसेज टाइप का दिया हुआ, वहाँ पर क्या वर्ड बैठेगा ये आपको बैठाना है। देखिए यहाँ लिखा हुआ Jharkhand silk textile and handicraft development corporation, Jharkhand का क्या सिल्क टेक्सटाइल और जो हैंडीक्राफ्ट का डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है, अल्सो डैश एज झारक्राफ्ट, ठीक है, is an agency of Jharkhand, ठीक है। Also dash, option number A है नोविंग, नोज, नोन या फिर न्यू। तो क्या होगा बच्चों सही जवाब इसका हो जाएगा अल्सो नॉन होगा। अल्सो क्या नाम से जाना जाता है और कोई नाम से जाना जाता है हम क्या टिक करते हैं, नॉन टिक करते हैं, याद रखिएगा, ओके। अगला सवाल बच्चों हमारा is an agency of Jharkhand dash in 2000, ठीक है। याद देखिए कोई चीज़ अगर स्टैब्लिश होती है मतलब स्थापित, स्थापित को हम लोग क्या लिखते हैं, स्टैब्लिश्ड होता है, हम लोग क्या टिक करेंगे बताइए। जब भी याद रखिए कोई चीज़ स्थापित हो चुका है तो हम ईडी लगाते हैं लास्ट में। तो देखिए यहाँ 12th का क्या हो जाएगा बच्चों, ए सही जवाब हो जाएगा, ओके। अगला सवाल देखिए बच्चों हमारा 13 नंबर भरना है कि weavers and artisans of Jharkhand work sets dash with the Jharkhand village. तो has been built, is built, is being built या फिर बच्चों have been built. तो क्या होगा बच्चों सही जवाब इसका हो जाएगा option number B, have been built within the Jharkhand, यहाँ पर have been built भरेंगे, ठीक है। Facility for the artisan and weaver. बच्चों हमारा 14 नंबर सवाल जो है कि देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि with all the necessary facility for the artisans and weaver to work at the dash place, ठीक है। कौन सा प्लेस होगा फ्रॉम the house, आप बताइए, घर के सामने नियर होगा, नियरेस्ट होगा, नियर होगा या फिर मोस्ट नियरेस्ट होगा। तो क्या होगा, जो भी टेक्सटाइल सबसे सामने आदमी खोजेगा, समय बचेगा इससे। तो क्या सही जवाब हम लोग इसे टिक करेंगे, आप बताइए नियरेस्ट होगा कि नहीं, यानी 14 का हम लोग क्या टिक कर लेंगे बच्चों, इसका हम लोग टिक कर लेंगे ऑप्शन नंबर बी, इसका सही जवाब होगा, ठीक है। अब हमारा अगला सवाल है बच्चों कि देखिए आपको एक फॉर्मल लेटर दिया हुआ है, अब आपको देखिए क्या करना है, अगर आप लेटर अच्छे से पढ़े हुए रहिएगा ना, आप सवाल हल कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। लेटर का एक ही फॉर्मेट होता है, फॉर्मल के लिए अलग, थोड़ा सा लेटर इनफॉर्मल थोड़ा सा अलग हो जाता है, बस आप तरीका याद रखिएगा तो आप उसे हल कर सकते हैं, ठीक है। देखिए सर यहाँ लिखा हुआ है कि model town Ranchi October 22 dear brother I am extremely dash, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर देखिए 15 का क्या लिखा हुआ, ऑप्शन पढ़िए, सैड होगा, ग्लैड होगा, शॉक्ड होगा या फिर सरप्राइज्ड होगा। पूरा पढ़ लीजिए। I am extremely dash to learn that you dash score first position in the class 10। तो वो क्या क्लास 10 के एग्जाम में क्या स्कोर करता है, तो बताइए। हम कोई चीज़ सैड होंगे, ग्लैड होंगे, शॉक्ड होंगे, कभी नहीं, हम सरप्राइज्ड होंगे। तो हम क्या टिक करेंगे, सरप्राइज्ड होगा। उसके बाद जब 16 नंबर है, डैश that you are होगा, हैज होगा, हैव होगा या हैड होगा। आप खुद बताइए क्या लगाएंगे हम यू के साथ। आप समझ सकते हैं यू के साथ क्या लगाएंगे, you have secured होगा। यहाँ पर you are मत लगा दीजिए, you have होगा, यानी 14 सॉरी आपका 16 का क्या हो जाएगा, सी इसका सही जवाब होगा। अगला है फिर हमारा 17 में, please dash my heartiest congratulation on your success. Accept, याद रखिएगा छोटा छोटा बात एक्सेप्ट और एक्सेप्ट पढ़ने में जी लगता है ए, और देखिए उच्चारण में सब कुछ सेम है, लेकिन जो आपका लेटर है वो अलग है। टेक है फिर गिव है, तो क्या रखेंगे हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा आपका एक्सेप्ट होता है, स्वीकार करना, ठीक है, यानी ए हो जाएगा। फिर अगला यहाँ पर I am surely you will keep working glad and well dash you feel dash us feel proud in class 12। हम जो चाहते हैं, ठीक है, आप क्या होते हैं इस पर यहाँ पर भरना है, यहाँ पर क्या भरेंगे, यहाँ पर 18 में भरने वाले हैं हम लोग, ऑप्शन नंबर डी मेक होगा। क्या यहाँ पर क्या हो जाएगा, मेक। 18 का हम लोग टिक कर लेंगे, डी इसका सही जवाब टिक कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए आपको कुछ ग्रामर सेक्शन पूछे हैं जो भर पूछे जाएंगे। भर भी देखिए भरना बहुत ईजी है, आप सेंटेंस का मतलब समझ जाइएगा तो बन जाएगा। देखिए जैसे लिखा हुआ है कि my parents dash abroad year, visit, visits, visiting या फिर विजिटेड। तो क्या होगा, हर साल आते हैं, ठीक है, तो विजिट क्या हो जाए, my parents visit, हर साल आते हैं, अब्रॉड वेरी, ये इसका सही जवाब होगा। 20 का she dash for me at the station, she वो मेरे लिए 2 बजे से वेट कर रही है, तो क्या भरेंगे आप खुद बताइए कि she has been waiting, वो मेरे लिए क्या कर रही है, वेट कर रही है, कब से, 2 बजे से, तो इसका सही जवाब होगा। अगला देखिए आपको मॉडल्स भरना है कि my brother dash speaks English fluent, मेरा जो भाई है वो इंग्लिश बहुत ही बेहतरीन बोलता है, मे, माइट, could या कैन, तो क्या होगा इसका सही जवाब, इसका हो जाएगा my brother can, क्योंकि हो गया मेरा भाई बोलता है, अच्छी बात है, मेरा भाई बोलता है, इसलिए हम क्या टिक करें, can, may, might, ये संभावना वाला हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा 22 number, she dash drive a car at the age of 12, वो कब कर ड्राइव कर रहा है, एट the age of 12 से गाड़ी, तो कैन होगा, कुड होगा, माइट होगा, ये मे होगा, तो क्या होगा, सी कुड, वो क्या कर रहा है, वो ड्राइवर, वो गाड़ी चला रहा है कब से, आपका 12 साल की उम्र से, ये बताना है। अगला देखिए पूछा dash God bless you with good health, देखिए हम क्या कर रहे हैं, उसको हेल्थ का आशीर्वाद दे रहे हैं, जब भी ऐसा सवाल है गॉड ब्लेस से, तो क्या करेंगे हम, मे को टिक करते हैं, मे गॉड ब्लेस you, हम लोग बोलते भी उच्चारण में ऐसा, ठीक है। अगला देखिए आपको सेक्शन जो डी है वो लिटरेचर इन बुक पार्ट का आपका है। टोटल मार्क्स देखिए यहाँ 17 आने वाले हैं, 12 + 5 इसलिए लिखा हुआ देखिए 12 + 5 = 17, ठीक है। अगला हमारा पैसेज दिया हुआ है, इसमें सवाल का जवाब बताना है कि but Albert Einstein was not a bad people, he went to high school in Munich where Einstein family had moved. He was 15 years old and scored good marks in almost every subject. Einstein hated the school regimentation and often clashed with his teacher. At the age of 15, Einstein felt so stable that he left the school for good. ठीक है, तो ये आपको पैसेज दिया, आपको भरना है कि देखिए on the above passage Albert Einstein क्या था, किस टाइप एवरेज स्टूडेंट था, बैड स्टूडेंट, ब्रिलियंट स्टूडेंट या फिर ऑर्डिनरी स्टूडेंट। तो अगर आपने अल्बर्ट आइंस्टाइन नाम नहीं सुना है तो दोस्तों आपको बच्चों आपको बहुत ही प्रॉब्लम होने वाला। अल्बर्ट आइंस्टाइन क्या थे यह बताना इस पैसेज के अनुसार, तो क्या थे वो ब्रिलियंट स्टूडेंट थे, यानी 24 का क्या टिक करेंगे, सॉरी 24 का एवरेज स्टूडेंट। यहाँ पर हम लोग क्या टिक कर लेंगे बच्चों, एवरेज स्टूडेंट टिक कर। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए तो 24 का क्या आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका एवरेज स्टूडेंट, ठीक है। अगला सवाल हमारा कि where did Einstein pass the high school, Einstein जो अपना हाई स्कूल कहाँ से पास किया था, at his native place, at Milan, at Munich या फिर एट his home town. तो क्या होगा सही जवाब, एट म्यूनिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी 25 का सी। अगला सवाल है बच्चों हमारा, आइंस्टाइन हेटेड स्कूल रेजिडेंस, क्या वजह था आइंस्टाइन जो अपने स्कूल हेट करता है रेजिडेंस को, ये बताना ये किसने बोला था। What does this statement speak about, ये स्टेटमेंट क्या बताता है, he was bad people, he was not a bad people, he like the rules and regulation, he did not like the. तो क्या पसंद नहीं उसको, रूल्स और रेगुलेशन पसंद नहीं थे, इसलिए वो हेट करता था। 26 का डी होगा सही जवाब। अगला what does the word clashed mean है, क्लैश्ड मतलब यहाँ बताना है कि क्लैश्ड मतलब क्या होता है, तो स्ट्राइक, हिट, आर्ग्यूड या फिर आपका स्ट्रगल। तो क्या होता है यहाँ पैसेज के अकॉर्डिंग होता है आर्ग्यूड, मतलब क्लैश मतलब क्या होता है, विचार और टकराहट, ये सब कहते हैं, ठीक है, यहाँ पैसेज के अकॉर्डिंग। देखिए अगला एक पोएम दिया हुआ, पोएम से सवाल का जवाब देना है और ये पोएम आपको पता नहीं कौन सा पहला एक पोएम किस पोएट का किस लिखा हुआ है, कौन से चैप्टर का, ये बताना आपको, ठीक है। तो पहला सवाल हमारा, name the poet who has compose, poet का नाम बताया जिसने ये पोएम लिखा है। तो क्या होगा सही जवाब बच्चों इसका, इसका हो जाएगा सुब्रमण्य भारती, इन्होंने ये क्या लिखा है, ये पोएम लिखा है। अगला सवाल हमारा, he won't do what do you tell him, who is he in the poem. He जो वर्ड है यहाँ पर किसके लिए बताया गया, तो किसके लिए बताया गया, वो बताया विंड के लिए, ठीक है, यानी पवन के लिए। अगला सवाल हमारा 13 है, why do we need to make one's home and doors strong farm है, ठीक है। Why do हम लोग को जो होम, एक होम की जरूरत पड़ती है, डोर की क्यों जरूरत पड़ती है, स्ट्रांग होने के लिए, स्ट्रांग घर की क्यों जरूरत पड़ती है, बताना है, क्यों ये बताना है। तो क्या होगा सही जवाब इसका, जो the wind destroy weak homes and, क्योंकि जो हवा रहती है, जो जोरदार हवा रहती है वो क्या करते हैं, कच्चे क्या बोलते हैं, कमजोर घर को और डोर को क्या करते तोड़ देता है। इन ऑप्शन नंबर क्या टिक करेंगे, ए टिक कर लेंगे, ठीक है। अगला सवाल है how can we best friend with the wind, ठीक है, how can we be friend with the wind. तो क्या होगा सही जवाब इसका हो जाएगा option number A, by making one's home door badly hit too strong, ठीक है। अगला है how did Margie and Tommy use to, Margie और टॉमी क्या करते थे, स्टडी यूज करते थे, तो क्या होगा विद स्टडी एट होम, यानी विद कंप्यूटर एट होम, यानी क्या हो जाएगा 32 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगला सवाल हमारा who was Bismillah Khan, तो बिस्मिल्लाह खान कौन थे, वो क्या थे, ग्रेट शहनाई प्लेयर थे, यानी ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला question why was the little girl afraid, little जो क्यों डर रही थी वो बताना है, तो क्या होगा सही जवाब इसका हो जाएगा his father was harsh and rude to her, 34 का ए सही जवाब होगा। अगला सवाल बच्चों हमारा which statement not true about Albert Einstein according इसमें कौन सा नहीं है, तो देखिए कौन सा गलत और कौन सा जब भी पूछा है तो चार ऑप्शन में पढ़िएगा और इस पैसे के जो अकॉर्डिंग गलत आंसर not true है वो बताना, he was married only once, ये इसका सही जवाब हो जाए, 35 का डी सही होगा। अगला सवाल है what was the last wish of the lost child, जो लॉस्ट चाइल्ड है उसका लास्ट विश क्या था, जो बच्चा खो उसका लास्ट विश क्या था ये आपको बताना है। तो क्या था, टू मीट his friend, इसका क्या था सही जवाब है। अगला सवाल 27 number, what did the child not ask the father to buy the things he like in the fair, तो बच्चे ने क्यों बताया, क्यों नहीं बताया अपने पिताजी को जो जो चीज़ पसंद है खरीदना चाहता था, ठीक है, because क्या होगा सही जवाब इसका हो जाएगा the child knew his father would make any excuse, क्योंकि उसके पापा कोई उसके पिताजी कोई ना कोई बहाना मार देंगे इसलिए, ठीक है। अगला सवाल 38 नंबर हमारा, What was not the quality of Toto, Toto का कौन सा क्वालिटी नहीं है ये बताना है इसमें, ठीक है। कौन सा प्रकार जो आपको चार ऑप्शन उसमें नहीं है, तो क्या Toto was a kind monkey, Toto क्या था आपका, क्या था, दयालु मंकी था, ये गलत है यहाँ पर, ठीक है। अगला 39 नंबर के, from where did the narrator find the monkey, narrator को मंकी जो कहाँ मिला, टांगा ड्राइवर दिया था, देहरादून मिला, सहारनपुर या फिर पेंशन ऑफिस मिला था, कहाँ मिला था वो आपको टांगा ड्राइवर ने दिया था। अगला 40 नंबर सवाल है, what made the grandfather return Toto to the tonga, grandfather क्या किसके कारण क्या थे, टोटो क्या कर दिया, रिटर्न कर दिया टांगा ड्राइवर को, तो बताना है। तो क्या होगा सही जवाब इसका option number B, when he broke down the plates and scattered dishes, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाए 40 का बी। तो ये थे बच्चों आपके क्लास 9th के मॉडल सेट पेपर 1 का सॉल्यूशन। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा, और मॉडल सेट पेपर 2 का भी डिस्कशन चाहिए तो आप सही छात्र कमेंट में जरूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो बच्चों, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा और आप सभी छात्र छात्राओं को best of luck for exam.